ऐसा कहा जाता था कि बर्दाश्त की भी हद होती है। मैंने इस विचार को कई बार शिकस्त दी। मैंने प्यार किया इतना कि आत्महत्या शीर्षक से एक कहानी लिख कर रखी अपने पास, जब भी ज़्यादा दुखी दिमाग की एक नस उस कहानी में जाकर साँसें ली। जब धैर्य इतना कम था मुझमें कि ठीक से सेंक नहीं पाता था दो ब्रेड कि करारी हो जाएँ, जला देता था। ऐसे में रोक दिया गया मुझे प्यार करने से। कुछ करीबी लोगों से मैं बोल बोल कर थक गया कि कुछ चीज़ें हैं जिनसे मुझे तकलीफ़ होती है और जिन्हें करते रहने से उन्हें भी कोई लाभ नहीं, लेकिन उन्होंने तवज्जो नहीं दी। बहुत सारे ऐसे मौके आए जब मुझे असभ्य हो जाना चाहिए था। बोलने के सारे सभ्य तरीके मेरे पास ख़त्म हो चुके थे, इसलिए मैंने चुप्पी साध ली। फिर ये चुप्पी भी साली मुझे सालने लगी। शालीन लोगों की ये शालीन दुनिया अश्लील नियमों से चलती थी। मैं ही जानता था कितनी तड़प थी मेरे अंदर शालीनताओं के इस खेल से बाहर आने की और कितनी थी सहानुभूति हत्यारों के प्रति। कोई नहीं देख रहा, जो देख रहा है वो हंस रहा है, जो मार कर चला गया गौरवान्वित है। अच्छे और सभ्य लोगों तक कभी कोई खबर नहीं पहुंचेगी, कत्ल जारी रहें। इस कविता का शीर्षक है समय, छोटी सी कविता है। हम सबके पास कीचड़ बहुत था उछालने के लिए और किसी का बहता खून पोंछने के लिए रुमाल तक नहीं। एक और छोटी सी कविता है, शामिल। किसी को सुनना, उसे अपने जीवन में शामिल करना है। बस बोलते जाना, दूसरों को अपने जीवन में शामिल करने की इच्छा रखना है, बिना उनके जीवन में शामिल हुए। इसका शीर्षक है देशभक्ति के नाम पर। जितने प्यार से लोरी सुनाते हैं किसी बच्चे को, वे चाकू चला देते हैं हमारी गर्दनों पर। वे दरवाज़ा खटखटाते हैं ऐसे जैसे रोज़ सुबह आता है दूध वाला या अखबार वाला। फिर एक आवाज़ आती है, धाएँ। सिर पीछे से खुल जाता है, छिन्न बिन तितर बितर, माथे पर एक छोटा सा छेद छोड़ती हुई अंदर घुसती है गोली। धर्म और संस्कृति को बचाते वे देशभक्त हैं, अपराधी थोड़ी।
इस कविता का शीर्षक है, अजनबी लड़कियाँ प्रेमिका नहीं होती। सुबह चार बजे दस अंकों का एक नंबर, जिसका एक एक अंक छपा है छाती में, भेजता है आवाज़ व्यस्त होने की। दिल गिरता है पाताल में कहीं, मैं शब्दकोश निकालता हूँ, जहाँ भरोसा लिखा है, घबराते दिल और कांपते शरीर से वो पन्ना फाड़ कर खा जाता हूँ। धोखा लिखा हो जहाँ, वो पन्ना जेब में लेकर चलता चला जाता हूँ क्षितिज तक। प्याज काटते हुए अचानक दाएँ हाथ के अंगूठे पर पड़ता है चाकू। टप टप गूंजती है आवाज़, वे आवाज़ दुनिया में। गिरता हुआ लाल रंग आंखों में भर आता है। अतीत में गिरता चला जाता है अतीत, फिर भी बच जाता है। कि बिल्कुल अभी दिल को अंदर ही अंदर भींच रहा है कोई, और नींद की गोलियां सिरहाने आ पहुंची हैं। मैं उन्हें गटक कर सो जाता हूँ। कैसे बताऊँ, किराए के कमरे घर नहीं होते, अजनबी लड़कियां प्रेमिका नहीं होती, ज़मीन खुरचने से नाखून बढ़ने बंद नहीं होते, दीवारों से लिपट कर रोने से कम नहीं होता प्यार। इस कविता का शीर्षक है, और कितने दिन यूं ही बीत जाएंगे। आज जाने क्यों मन भरा भरा सा है, कमबख्त रुलाई ही फूट पड़े। ये जो यातनाओं का भार लिए फिर रहा हूँ, यहाँ वहाँ ठोकरे खाकर गिर रहा हूँ, कोई तो जतन हो कि ये रिसे। पिता का चेहरा बहुत ध्यान करने पर बादलों में से छंटता है, पर उनकी उंगलियों की छवि का कोई दृश्य आंखों में नहीं बनता। माँ की याद में भी वो तीव्रता नहीं कि दौड़ पड़ूं और घर पहुंचकर लिपट जाऊं। हिम्मत नहीं होती हर छः महीने बाद घर लौटने पर थोड़े और बूढ़े हो चुके चेहरे की झुर्रियाँ पढ़ूं और चार दिन बाद गर्दन पीछे कर टाटा करता हुआ उसी बीस साल पुरानी चौखट पर उसे खड़ा छोड़ आऊं। कोई भी तो कारण नहीं। अवसाद के दिन भी तो गुजर चुके और पहले प्रेम के भी। कुछ बात भी नहीं ऐसी जो किसी से बांट कर मन हल्का किया जाए। शाम की ताज़ी हवा में भी कोई उपचार नहीं, न ही पार्क में खेलते नन्हे बच्चों की मुस्कुराहट में। क्या एक और दिन यूं ही बीत जाएगा और कितने दिन यूं ही बीत जाएंगे? मैं रात में कब ठीक समय पर सो पाऊंगा? ये एक छोटी सी कविता है, उसकी मर्ज़ी के बिना। आज ही एक लड़की को उसकी जांघ पर छुआ है किसी ने, उसकी मर्ज़ी के बिना। वो रास्ते भर अपने आंसू जब्त करते हुए घर लौटी है। मैं बस मैं बस एक खबर की तरह बता सकता हूँ इस बात को, दर्द की तरह वही बता पाएगी, यदि हम बना पाए ऐसी दुनिया जहाँ वो बिना डरे खुलकर बोल पाए। धन्यवाद।